बालासोर में रेल हादसे के बाद अब ट्रेन फिर से एक बार पटरी पर दौड़ रही है। जिंदगी जैसे ठीक हो रही है वैसे ही इक्यावन घंटे के बाद रेल की आवाजाही शुरू हो गई है। पटरियों की मरम्मत पूरी अभी नहीं हुई है, लेकिन दो ट्रैक्स को, अप को और डाउन को, एक एक ट्रैक को चालू कर दिया गया है। ट्रेन फिलहाल कल रात से टेस्टिंग मोड में थी और आज सुबह से चार से ज्यादा ट्रेन जा चुकी हैं। पैसेंजर ट्रेन की आवाजाही के साथ ये शुरू हो गया है कि दोनों लाइन रिस्टोर होने की वजह से अब कम से कम दोनों ट्रेन यानी कि अप और डाउन दोनों तरफ की ट्रेन चालू हो गई है। महत्वपूर्ण ये है कि अभी भी ट्रेन की स्पीड बहुत ज्यादा धीरे रखी गई है, यानी कि जैसे प्लेटफॉर्म पे ट्रेन घुसती है जिस गति में 10 या 20 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, ठीक उसी तरह से ट्रेन जाती है। और इस ट्रेन, इस समय मैं आपको दिखा रही हूँ कि किस तरह से ट्रेन बहुत ही धीमी गति से चल रही है, क्योंकि अभी ये टेस्टिंग मोड में है और टेस्टिंग मोड में दोनों तरफ से ट्रेन्स लगातार धीरे-धीरे चल रही हैं। अप और डाउन ट्रेन इस समय धीरे-धीरे ट्रेन चल रही है। धीरे-धीरे स्थिति सामान्य हो रही है क्योंकि अब ट्रेन कम से कम पटरी पर आ गई है। जिंदगी भले ही लोगों की उतर गई हो पटरी से इस हादसे के बाद, लेकिन अब ट्रेन की आवाजाही शुरू हो गई है। अप और डाउन दोनों रेल लाइन क्लियर हो गई हैं। करीब इक्यावन घंटे बाद इसको पूरा कर दिया गया है काम को, लेकिन अभी भी मरम्मत का काम बाकी सारे ट्रैक्स में जो चार या पांच ट्रैक्स होते हैं उनमें अभी भी जारी है। इस ट्रेन की आप स्पीड देख रही हैं कि ये ट्रेन कितनी धीमी गति से चल रही है। उसका कारण है कि जैसे प्लेटफॉर्म पर ट्रेन रहती है ठीक उसी गति से यहाँ पर भी चल रही है। अब इस गति का कारण यह है कि हादसे के बाद ट्रैक भले ही टेस्टिंग मोड में हो, लेकिन दो ट्रैक्स को पूरी तरह से क्लियरेंस है अप और डाउन को, इसलिए स्पीड इतनी धीरे रखी गई है। यात्रियों की संख्या कम क्योंकि बहुत सारी ट्रेन कैंसिल थी, यात्रियों ने भी अपनी अपनी टिकट्स कैंसिल करवाई है। कल तक रात तक उहापोह की स्थिति थी कि ट्रेन चलेगी या नहीं। संख्या अभी भी यात्रियों की अप और डाउन ट्रेन में बहुत ज्यादा कम है। जनरल बोगियां या स्लीपर क्लास बोगियां कभी भी इतनी खाली होती नहीं है आमतौर पे। इस रूट पे भीड़ कई गुना ज्यादा रहती है, लेकिन कम है। उसके दोनों कारण, पहला ये कि टिकट्स कैंसिल हो गई हैं, दूसरा कल तक ये नहीं पता था कि ट्रेन आज चलेगी भी कि नहीं। लेकिन अब ट्रेन के चल जाने से कम से कम एक बात साफ है कि पटरी पर जिंदगी आ रही है, पटरी पर रेल आ रही है। हालांकि अगले कुछ घंटे तक अभी भी ट्रेन इसी गति से चलेगी, यानी कि अगले दो दिन तक। अभी दूसरी ओर सीबीआई की जांच शुरू हो गई है, आज केस हैंडओवर हो जाएगा और इस मामले में जांच होगी कि आखिरकार इसका गुनहगार दो सौ पिछहत्तर से ज्यादा मौतों का जिम्मेदार आखिर है कौन। सरकार को इसका जवाब भी देना होगा।
एक बात सच है कि इन स्लीपर्स को यहाँ पर लगाने के लिए, यानी कि जो पटरियों पर, जो ट्रैक्स पर आप जो सफेद करे कर, तरह का जो पत्थर बड़ा देखते हैं उसे स्लीपर कहते हैं रेलवे की भाषा में, जिसका वजन करीब 10 से 20 टन होता है, जिसे मैन्युअली ही मूव करना होता है, आदमी ही उठा के ले जा सकते हैं, उसे मशीन से नहीं मूव किया जा सकता। इसलिए ये रेलवे की काबिल तारीफ है कि इक्यावन घंटों में ऐसे करीब सैकड़ों स्लीपर्स को मूव करके यहाँ पर ट्रैक को दोबारा ट्रैक पर लाया गया है। यानी कि एक ओर जहां पर फिश प्लेट्स इस पूरी प्रक्रिया को और पूरी ट्रैक को मेंटेन करना होता है, तो वहीं दूसरी ओर कई बार टेस्टिंग होती है कि ट्रेन ठीक चल रही है कि नहीं। मालगाड़ी से टेस्टिंग की गई और अब पैसेंजर के जरिए पास कर दिया गया है।